संकट मोचन मंदिर के महंत पंडित विसंभरनात मिस्र जी बनारस की एक बड़ी हस्ती है, सक्सियत है और कासी हिंदू विस्वी द्याले के IIT में प्रोफेसर भी है और सबसे बड़ी बात है कि महंत जी गंगा निर्वली करण के एक बड़े युद्धा रहे है, आपका स्वागत है न्यूज क्लिक में, आप सामाजिक चितना के बड़े अलम्मरदार भी है और आपके मन में लगातार इस बात की ख़़वदाहट रही है कि बनारस तिल-तिल कर मर रहा है, रेंग रहा है, बनारस की मस्ती और हस्ती मिट रही है, तो और बनारस के लोग चुप है, अखिर क्यों? हम तो देख रहे हैं कि जिस तरह से ये शहर बदल रहा है या तो लोग उसको ठीक से समझ नहीं पा रहे है कि क्या डाइमेंशन बदल रहा है लेकिन ये इतने स्मार्ट वे में इस शहर को एक तरह से ट्रांजिशन मोड में लोग लेते गए जैसे अभी जो ताजा आपने विशनाद कारिडोर की बात की है तो देखिए विशनाद कारिडोर का मामला हम तो उसको मानते हैं कि पक्के मुहाल का वो हिर्दय स्थल है और बहुत ही बाहर से परेटक आते हैं उसमें वहां के मरम को फील करते हैं वहां के वाइबरेशन को फील करते हैं और हम लोग तो इसको मानते हैं कि ये लिविंग हेरिटेज है वहां के एक-एक बिल्डिंग वहां के एक-एक लोग जो कि ट्रेडिशनल लोग हैं दस-दस, पंदरा-पंदरा पुस्तों से वहां रह रहे हैं, तो वे एक तरह से अपने ट्रेडिशन को रिप्रेजेंट करते हैं, और वे इसलिए रहते थे वहां, क्योंकि वो एको सिस्टम भगवान शिव का है, ये शिव छेत्र है, तो शिव जी को अपने पडोस में अपने बनारस को कोई आर्किटेक्शर है, न तो उसमें बनारस को कोई इंपुट है, वो एक प्रोजेक्ट एक तरह से देखे तो लिया के थोपा गया है, जैसे पहले लोग हमसे मिलते थे, तो वो कहते तो हम लोग बाबा विश्वनात का धर्शन करने जा रहे हैं, और आज वो सम जो देवत तो वहां का फिलिंग है, वो लोग उससे अपने को नहीं करनेट कर पा रहे हैं, तो यह एक दुखत तो हई है, लेकिन वो चुकि एक सेंटर प्लेस रहा है, और बाहर से बहुत लोग आते थे, जो उसको वाइबरेशन को फिल करने, उसके वाइबरेशन को फिल क करने उस गलियों में घूमते थे, छोटी-छोटी दुकाने थी, और पता नहीं क्या था, जो हम लोग कोई हो सकता नहीं मालूम हो, लेकिन बाहर के जो परियाटक हैं, वो बहुत उत्साप उर्वक, बहुत ही समय लेकर जाते थे और वहां घूमते थे, तो वो इस्पेस एक गंगा के धार में घुसा के बनाया गया, उससे गंगा की फ्लो डाइनमिक्स भी चेंज होगी, अभी ये हो रहा था, तब तक उस बार रेत में एक बड़ा नहर भी बना दिया गया, तो ये सब चीजे ये एक तरह से देखिए, किसी भी रिवर में, एक नेचुरल रिवर मे इस तरह से बिना स्टडी किये, कुछ छेड़ चार नहीं करना चाहिए, आपको देखे, ये शहर इतना महतुपूर्ण है, ये शहर आपके प्रयोग के लिए नहीं है, आप यहाँ कुछ भी अगर नया करना चाहते हैं, तो आप उसको इवेलवेट कर लीजिए, और उसका इ हैंगे कि ये क्रमशा धिरे-धिरे बिगड़ता चला जा रहा है, और अभी जैनवरी का हमारे पास डेटा है, जहां असी नदी आके गंगा में मिलती है, जहां सबसे बड़ा डिस्चार्ज पॉइंट है बनारस का, और ये डिस्चार्ज पॉइंट सब वेस्ट बैंक पे ही हैं, वहां पर आज के तारीक में अभी जैनवरी का हमारे पास डेटा है, ये करीब 36 मिलियन के करीब फीकल कुलिफाम काउंट है, पर 100 ml, जो इस नान योग अगर नदी हो, तो वो 500 पर 100 ml में 500 से उनकी संख्या कम होनी चाहिए, तो अब बताएए वहां पर जो है आपका ये करीब 36 मिलियन है, वरुना पर आप चले जाएए, तो वहां करीब वो 67 मिलियन के करीब है, तो ये कहीं भी उसके आसपास नहीं है, तो अगर मालिजे सब अगर इस तरह के जैसे दो-दो बड़े प्रोजेक्ट, वो मत्तब एक तरसी इनाग्रेट भी हो चुके हैं, एक दिन गंगाजी के लिए जो सिंसेरिटी के साथ जो काम होना चाहिए था तो आपको जैसे लोग आते हैं, कहते हैं, गंगाजी पहले से अच्छी दिख रही है, आपके दिखने से बात नहीं है, आपका ये water parameter change होना चाहिए, वो तो हम चेंज होते नहीं देख रहे हैं, अब आप बड़ी संख्या में लोग आ रहा है आपको लगता है नहीं कि भक्ति भाव देखिए एक चीज़ मताएं आपको ये किसी के भक्ति भाव जगाने से काशी में भक्ति भाव नहीं आता है ये spiritual space रहा है आज से नहीं आदिकाल से रहा है और किसी के आवाहन पर अगर मान अगर वो रुग्ण वस्था में है और आप बढ़ियां-बढ़ियां को सजाक अगर कुछ कपड़े पहना दीजिए तो एट्रेक्शन तो लगेगा ज़रूर लेकिन आदमी जो बिमार है उसको तो आप ठीक करिए अब जैसे आपका कोई मित्र किसी को परिशानी है तो आप उसको लेा के डॉक्टर को दिखाए उसको जो मेडिकेशन की ज़रत तो मेडिकेशन करिए और कहिया ने ने मिसको अच्छा कपड़ा पहना देंगे और चमक दमक थोड़ा दिखा देंगे उससे उसका सेहत नहीं ठीक होगा तो जो आज उपाय है कि जो रौ सीवेज गंगा है आज आप 100% बंद करें गंगा जी अपने पुराने सहत में रहेंगी लेकिन ये मोधी जी बनारस को स्मार्ट बना रहे है और अब आप देखिए आप एक हजार तरह की बात करिये सारा लिटमस टेस्ट तो यह है कि गंगा जी साफ होंगी कि नहीं हम लोग तो इससे मामले को देखते हैं आप बनारस को चमकाय रहे हैं और गंगा अगर अस्वस्त होंगी हम तो कोई विकास उसको नहीं मानते है थोड़ा सा प्लेटकल सवाल है कि हवा का रुख बदलने के लिए मोदी जी बनारस आ रहे है और यहां पांच दिन रहेंगे और यहां की लोगों को लगता है कि मोदी जी आएंगे तो सियासी रुख बदल जाएगा क्या नजरिया देखिए हम पॉलिटिकल आदमी तो है नहीं आप पॉलिटिकल सवाल कि अच्छा काम हुआ होता उनको आना नहीं पड़ता और प्रधानमंत्री का बहुत बड़ा इस्टेचर होता है अगर अच्छा आपका यहां पर काम रहता तो एकदम दिखता आपको विजबल होता तो यह कहीं नहीं से हमको लग रहा है कि लोगों ने उस तरह से काम किया नहीं है तो उसको ओवर्शेडो करने के लिए वो एक नया एक तरह से वो किया जा रहा है कि इसको सेनराइज करके आप किसी तरह यह सीट अपना निकाल के लिए तो सीट तो निकल जाएगा चला भी जाएगा लेकिन मामला यह है कि उन मुद्दों का क्या होगा जो आज बन नहीं हैं वो भी अपने इंट्रेस को समझते हैं तो हम समझते हैं कि इसंब को आधार बनाके लोगों को देखें फिल्ड में तो बहुत से कैंडिर्टों को लगे हमारे इन प्रावलम को हमारे असे लोगों चुनना चाहिए और ऐसे कोई ब्राण्ड पे दौड ना हमारे ख क्रेजुली मरते जा रहा है और अगर आप नहीं चेतेंगे तो आगे क्या होगा तो इश्वर जानते हैं ये बनारसियत जो बनारस की अपनी जो एक कलीजे रम्मिता है वो गायब हो रही है और क्यों इसके पीछे क्या है लोगों के उदासीन होने के वज़े से है अगर आप आपको कोई बाहर से मदद भी नहीं करने आएगा ये तो आपकी अपनी बात है और ज़रूरत आपकी है तो आपको खड़ाओं के मुखरों के बोलना चाहिए अब आप कुछ बोलेंगे ही नहीं तो आदमी जो सोचेगा कि हम जो कर रहे हैं उसमें लोगों का कंसेंट है उस परिसान है महंगाई से बेरोजगारी से लेकिन उसमें एक बड़ा तपका भी है जो मुदी को बहुत गुडगान भी करता है तो उनके में कुछ क्वालिटी दिखता है हम लोग उतने विजिनरी नहीं होंगे या तो हम लोग उस डाइमेंशन को नहीं देख पा रहे होंगे तो यह तो एक तो व्यक्तिगत तोर पे आदमी को अपने को खुद इवेल्वेट करना चाहिए हमको चाहिए क्या और हमको अपने जन प्रतिवितों से क्या पेक्षा है उससाब से करिए और देखे और आप किसी की पीछे दोड़ेंगे उससे कुछ होना नहीं है आप अगर खुद अपने चैतन नहीं है तो ठीक है तो यह जिम्मेदारी आपकी भी हमारी भी है यह वैवनस्यता बढ़ती जा रही है बनारस में जबकि यह सहर गंगा जमनी तहजीद के लिए जाना जाता था ने हमको तो ऐसा वैवनस्यता दिख नहीं रहा है कि बढ़ रही है और य नहीं है तो उनको समझाना चाहिए ची आपका नुकसान हो रहा है अभी तो वो एकदम जैसे होता न की किम कर्टब विमूड या मेशमराइज़ हैं एकदम भाव विभोर हैं तो उनको समझ भूने है कि क्या हमारा जा रहा है है और जो जा रहा है वो आपको दिखेगा नहीं है बनार्सियत दिखता नहीं है मनार्सियत फील करने वाली चीज है जैसे यहां का जो यह विद्या का केंद्रा है तेहां एकडमिक्स बड़ा है तो और यह चमक दमक और लाइट चमकाना इसाब बनारस का इसाब विधा नहीं है बनारस में विद्वता है बनारस में साहित्य है संगीत है कला है यही उसी का यह केंद्रा है उस डाइमेंशन में तो हम नहीं देख रहे हैं, बनारस इंप्रूव हो रहा है, और जो बड़े लोग जा रहे हैं, उनका कोई रिप्लेस्मेंट नहीं आ रहा है, ये जरूर एक चिंता का विशह है, और ये लोगों को भी बड़ा ध्यान पुर्वक सोचना चाहिए, बनारस जिस चीज के लिए पहचान रखता है अपना, वो पहचान ना जाए बनारस का, और ये राजनीत में लोग आते रहेंगे, जाते रहेंगे, इसका बहुत महत्तु नहीं है, लेकिन बनारस के आपकणा जो इन-बिल्ड करेक्टर है, ये मेंटेन रहना चाहिए, इसको ल जब बुलाया, तो इस सहर में बड़ा हाय तोबामची थी, और उसके बाद लोगों को लगा कि ये ताना बना तोड़ रहे हैं महत्तची, लेकिन आप तो जोड़ने का काम है, ये ऐसा नहीं है, और वो लोग जो बिरोध कर रहे थे, वो कुछ गुमराह लोग थे, और आप लोगों से आप क्या बात करिएगा, और संगीत का कोई चोहड़ी नहीं है, और संगीत तो बड़ा दूसरा दुनिया है, क्या बिस्मिल्ला खां की शहनाई यहां उसमे क्या आपको भेदभाव दिखता था, इस ही शहर का है, और यही बाला जी घाट पर गंगा तड़ पर अभ्यास करते थे, तो बिस्मिल्ला भी तो यहीं के थे, तुमको कैसे आप अलग कर दिएगा, यह शहर तुसीदास जी का है, यहीं रहे है, यहीं कभीर रहे है, एक सेख, यहीं बुद्ध रहे, कौन नहीं रहा है, तो इस शहर के तो इतने डाइमिंशन है, और देखिए काशी ढूंडे, प्रयाग मुंडे और गया पिंडे, यह ढूंडने वाला जगह है, यह एक्स्प्लोर करने वाला जगह है, खोषते रहेंगे, आपको हर बार कुछ न्या डामेंशन मिनेगा, तो ढूंडते रहे है, काशी अनन्त है, इसका कोई सर पर खोज नहीं पाएगा यह मोदी जी ने साथ साल या आट साल लगबाग गुजार दिया है, बनारस में, और क्या मिला बनारस को, और क्या लगता है कि जो विकास कहां तक जाएगा बनारस का, अब ऐसा कुछ देखिए, हमारा तो सब विकास हम तो लेते गंगाजी के सफाही से, अगर गंगाजी का इस्तिति बद से बत्तर हुआ है, हमको तो सबसे ज्यादा चिंता उसी का है, तो आप बाकी विकास करते रहें, वो तो बनेगा बिगड़ेगा, वो सब कोई भी आएगा, कर लेगा, मामला सारा लिटमस टेस्त तो आपका यहां है, अगंगाजी का इस्यू जब आप बात कर